कि नमस्कार आपका स्वागत राजनामा टीवे मैं धुनम आपके स्वाइब हेमा मालीनी हाल ही में भजन लाउंच इवेंट के लिए एसकॉन टेंपल पहुची थी इस इवेंट से एक वीडियो सामने आया है जिसमें एक्ट्रेस एक माहिला के टच से इरिटेट होकर उसका हाथ अटाती भी नजर आ रही है वीडियो वारल होने के बाद से हेमा मालीनी को उनके बरताव के लिए जमकर ट्रोल किया जा रहा है हेमा मालीनी भजन के रिलीज इवेंट के लिए असकॉन टेंपल पहुची थी इवेंट में अनूब जलोटा नितिन मुकेश समयत कई स्लेप्स शामिल हुए इवेंट में हेमा भजन गायक अनूब जलोटा के साथ तस्वीरे क्लिक करवा रही थी तबी सफेद कपड़े पहने हुए एक महिला हेमा मालीनी के साथ तस्वीर क्लिक करवाने आ गई महिला हेमा मालीनी के करीबाई और उन्होंने कंदे पर हाथ रखने की कोशिच की इससे एक प्रेस चड़ गई और असाहज होते हुए उनका हाथ हटाने लगी साथ ही उन्होंने कहा हाथ मत लगाओ महिला ने आगे हमा मालीनी से दूरिया बना यो तस्वीरे क्लिक करवाई लेकिन इस दोरान भी हमा असाहज ही नजर आई वीडियो सामने आने के बाद से ही सोचल मीडिया पर लगातार हमा मालीनी को ट्रोल किया जा रहा है एक यूजर ने लिखा है आप ओडियोंस और फैंस की वज़े से स्टार बनी है क्या गलत है अगर वो आपके साथ तस्वीर क्लिक करवाते वे कंदे पे हाथ रखते ये खुद को क्या समझते है महीं दूसरे यूजर ने लिखा है ये लोग कभी भी जमीन से जूड़ी हुई परस्नालिटी नहीं थे ये बस स्क्रीन पर शो आफ करते है महीं एक्ट्रेस मलिश का हिमा मालीनी के सपोर्ट में आगी आई है उन्होंने वीडियो पर कमेंट कर लिखा लोगों को उनकी मर्जी के खिलाफ मत चूओ अगर वो कमफटेबल नहीं है तो नहीं है ये आटिट्यूट नहीं डिसेंसी और स्पेस है सिर्व इसले कि हम किसी को स्क्रीन पर किसी तरह देखते हैं इसका यह मतलब नहीं कि वो रियल नहीं है जिन एक अंजान के बिना इजाज़त चूने से असहज महसूस हो इसी के साथ परने रहे राजनामा टीवी के साथ धन्यवाद इसका बिस्टार के साथ जाज़त रहे रहे रहे, इसले के साथ भाट के से असे हैं झाल झाल